हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे 2023-24 के अंतर्गत पैक्स में या व्यापार मंडल में धान देने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों में से भी कोई व्यक्ति पैक्स या व्यापार मंडल में अपना धान देना चाहते हैं तो उसके लिए आप ऑनलाइन सबसे पहले करेंगे। ऑनलाइन करने के लिए आपको जो है रैयत और गैर रैयत दो ऑप्शन मिलेगी। रैयत में जो है आप अपना ज़मीन का विवरण डालेंगे और गैर रैयत में जो है आप किसी दूसरे व्यक्ति के ज़मीन का विवरण डालेंगे। अगर आप रैयत कृषक हैं तो आप अधिकतम 250 क्विंटल तक का आवेदन कर सकते हैं और अगर आप गैर रैयत कृषक हैं तो आप अधिकतम 100 क्विंटल तक पैक्स या व्यापार मंडल में धान दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसे आप आवेदन करेंगे, क्या-क्या परेशानी होगी आपको आवेदन करने में, सारा जानकारी मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। दोस्तों, मैं हूं रौशन राज और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Raushan Raj online tips. तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑल पे कर लें, लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों तक इसकी जानकारी मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है आप किसी भी ब्राउजर में डीबीटी लिख करके सर्च करेंगे, जिसके बाद फर्स्ट लिंक डीबीटी एग्रीकल्चर पर क्लिक कर लेना है। और अगर आप ब्राउजर से इस वेबसाइट पर नहीं आ रहे हैं तो इसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं बिहार सरकार का जो है पोर्टल ओपन हो गई है। नीचे की ओर आप स्क्रॉल करेंगे, आप देख रहे हैं बिहार राज्य फसल सहायता योजना खरीफ 2023। इसमें आपको दिख रहा है आवेदन करें और प्रिंट करें, तो ऊपर वाले ऑप्शन आवेदन करें पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आवेदन करें पर क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार से आपका जो है कृषि विभाग बिहार सरकार का पोर्टल ओपन हो जाएगी। अभी यहाँ पे खरीफ धान अधिप्राप्ति 2023-24 हेतु आवेदन प्रपत्र, यहाँ पे जो है आप इस बॉक्स में जो है अपना पंजीकरण संख्या डालेंगे। जो भी किसान धान अधिप्राप्ति के लिए ऑनलाइन करना चाहते हैं वो अपना पंजीकरण संख्या इसमें डालेंगे। अगर जिनके पास पंजीकरण संख्या नहीं है तो यहाँ पे जो है आप ऊपर दिया गया है किसान का पंजीकरण संख्या नहीं है तो इस लिंक पर जाकर के अपना पंजीकरण कर सकते हैं। और उसके नीचे जो यहाँ पे आपको दिया गया आवेदन करने से पहले आवश्यक जानकारी को पढ़ लें। यहाँ पे आप देख रहे हैं आवेदन देने के लिए ओटीपी उनके पंजीकृत मोबाइल पर भेजा जाएगा, जो आवेदन के लिए आवश्यक एवं गोपनीय होगी। कृपया एक ही मोबाइल संख्या का प्रयोग करें। यदि किसान पंजीकरण संख्या नहीं है तो इस लिंक पर जाकर के करें। यदि किसान पंजीकरण विवरणी में कोई त्रुटि या गलती है तो इस लिंक पर जाकर के करेंगे। और तीसरे में कृपया आवेदन सबमिट करने से पूर्व आवेदन की सभी सूचना को पुनः जांच ले। आवेदन फाइनल सबमिट करने के बाद संशोधन की अनुमति नहीं दी जाएगी। चौथा में दिया गया किसान का प्रकार रैयत होने की स्थिति में भूमि विवरणी हेतु जमाबंदी पंजी की भाग संख्या और पृष्ठ संख्या जानने के लिए इस लिंक पर जाएं। वहाँ पे जो है भाग संख्या और पृष्ठ संख्या डालना होता है रैयत कृषक में।
और पांचवीं में दिया गया ये रैयत किसान के लिए अधिकतम धान की मात्रा ढाई सौ क्विंटल, जो कि मैंने पहले भी बताया है, और गैर रैयत कृषक के लिए अधिकतम धान की मात्रा सौ क्विंटल के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं और भी जानकारी बता दूं, छठे नंबर में दिया गया है जो भी किसान पैक्स या व्यापार मंडल में धान देंगे उनको जो है एक नवंबर दो हज़ार तेईस से धान अधिप्राप्ति की शुरुआती हो रही है। धान अधिप्राप्ति के समय आप अपनी पसंद के किसी भी पैक्स या व्यापार मंडल पर आप धान बेच सकते हैं। तो यहाँ थी ये सारी जानकारी। अब जो है यहाँ पे हम पंजीकरण संख्या डाल करके सर्च पर क्लिक करते हैं। तो जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं सारा डिटेल आपका शो कर जाएगी, जिला, प्रखंड, पंचायत, नाम, आपका सारा डिटेल शो कर जाएगी। उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आप देख रहे हैं बैंक खाता विवरणी। यहाँ पे जो भी आपका पंजीकरण करेंगे अगर पहले से किया हुआ रहेगा तो जो बैंक उसमें डालेंगे वो बैंक का नाम यहाँ पे दिख जाएगा और बैंक शाखा यहाँ पे सबमिट करना है। उसके बाद जो है आप अपना आधार बैंक में लिंक है या नहीं उसे चुनना है। यहाँ पे चुने पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, अधिप्राप्ति एवं जमीन का विवरण इसमें डालना होगा। क्या आप पैक्स के सदस्य हैं? अगर हैं तो आप हाँ कर सकते हैं चुने पर क्लिक करके, नहीं है तो नहीं पर कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप Pax Me Dhan बेचना चाहते हैं तो पैक्स पर पहले से क्लिक रहेगा, उसे रहने देंगे। अगर आप व्यापार मंडल में देना चाहते हैं तो इस तरह से व्यापार मंडल पर क्लिक कर लेंगे। हम जो है पैक्स में देने वाले हैं। यहाँ पे किसान का प्रकार चुन लेना है, आप रैयत कृषक में भर रहे हैं या गैर रैयत कृषक में। अगर आप रैयत कृषक में हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अगर गैर रैयत है तो सेकेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको जो है इस तरह से आपका पोर्टल ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक और ऑप्शन आया हुआ है, मैं जूम करके बता दे रहा हूँ, आधार के अतिरिक्त पहचान संख्या। यहाँ पे चुने पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद जो भी आपके पास पैन कार्ड है या राशन कार्ड है या मनरेगा जॉब कार्ड है, कोई भी आप इसमें एक राशन कार्ड या पैन कार्ड डाल सकते हैं और उसका नंबर आप वहाँ पे डाल लेंगे। हम यहाँ पे राशन कार्ड डाल ले रहे हैं, इसमें संख्या डाल लेते हैं। उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करके जो है आप अपना ज़मीन का विवरण यहाँ पे डाल लेंगे। मैं पूरी डिटेल फिलअप कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसको मैं जूम करके आपको दिखा दे रहा हूँ। सही क्षेत्र रकबा एकड़ में डालना होगा। यहाँ पर ही बहुत लोग गड़बड़ी करते हैं। यहाँ पे जो है, जो किसान अपने खाता और प्लॉट नंबर डाले हैं, उसमें जो भी ज़मीन है वो ज़मीन के हिसाब से एकड़ में डालते हैं। ऐसा नहीं है इसमें कुछ भी डाल सकते हैं आप, सीधा सीधा इसमें एक एकड़, दो एकड़, तीन एकड़, चार एकड़, इस हिसाब से आप इसमें डाल लेंगे। यहाँ पे जो है उसके बाद ज़मीन का मालिक का नाम डाल लेना है। उसके बाद अगर और भी कोई ज़मीन ऐड करना चाहेंगे तो नया जोड़े पर आकर के आपको क्लिक कर लेना है। अभी हम जो है यहाँ पे रकबा और ज़मीन मालिक का नाम डाल लेता हूँ। और अगर आप इसमें गलती डाल दिए हैं या ये खाता प्लॉट नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं राइट साइड में रिकॉर्ड हटाएं लिखा हुआ, इस पर क्लिक करेंगे तो पूरा ये रिकॉर्ड हट जाएगी। उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, आप देख रहे हैं लिखा हुआ है धान उत्पादन हेतु बुआई की गई जमीन का विवरण। यहाँ पे आप जो भी वहाँ पे आपने डाला हो एकड़ में, दो एकड़, तीन एकड़, वो ऑटोमेटिक यहाँ पे फिलअप आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कुल संभावित धान की मात्रा क्विंटल में डालना है। इसमें जो है क्लिक करके आप जितना भी डालना चाहते हैं, एक क्विंटल, दो क्विंटल, चार क्विंटल, दस क्विंटल। आप अगर रैयत कृषक में आवेदन कर रहे हैं तो उसमें आप मैक्सिमम ढाई सौ क्विंटल तक, और अगर आप गैर रैयत कृषक में आप कर रहे हैं तो उसमें अधिकतम सौ क्विंटल तक के आप धान बेच सकते हैं। यहाँ पे हम जो है पचास क्विंटल डाल दे रहा हूँ। उसके बाद नीचे की ओर आप देख रहे हैं आवेदक की घोषणा पत्र है, इसको चेक बॉक्स को क्लिक कर लेंगे और उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, आगे बढ़े पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कृपया सभी सूचनाओं की सूक्ष्मता से जांच कर लें। यदि आपकी सूचनाएं सभी प्रकार से सही है तो आगे कैप्चा और ओटीपी दर्ज करें। ओके कर लेना है। यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है वो कैप्चा आप इसमें डाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है सुरक्षित करने पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही सुरक्षित करने पर क्लिक करेंगे यहाँ पे जो है आपका ओटीपी मोबाइल में चला जाएगा। ओटीपी डाल करके फाइनल एंड सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं हमने ओटीपी डाल लिया हूँ, फाइनल सबमिट पर क्लिक कर लेना है।
देख रहे हैं रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली दिख रहा है, ओके कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे जो है इसे आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं या आप मोबाइल में प्रिंटर का इस्तेमाल करते हैं तो प्रिंट आउट कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों इसे पैक्स अध्यक्ष के पास जो है प्रिंट निकाल करके।
देना होता है, तभी आप अपना पैक्स या व्यापार मंडल में धान दे सकते हैं। एक ग्यारह दो हज़ार तेईस से इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक के लिए धान खरीदा जाएगा। नोटिफिकेशन अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, वहां पे हम डाल रखे हैं, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए, जल्द से जल्द उसकी जवाब देने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।